हलो वेलकम बैब फ्रेंट्स एक बार फिर से स्वागा था आपका मेरे यूट्यूब चैनल उमेश गुरू टुटोरियल में तो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो के जरे मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आपके एकाउंट पे कुछ इस तरह से रिस्टिक्शन लग जाता ह अब प्रेंट्स आपको जो जब आपके एकाउंट पे एकाउंट रिस्टिक्शन लग जाता है तो यहाँ पे कुछ इस तरह से यहाँ पे आपको आवर्ज दिखाया जाता है जैसे कि अभी six hour दिखा रहा है थोरी देर पहले आपको जो है seven hours इस पे ही दिखा रहा था अगर से आपके page पर क्या effect परने वाला है एक़ौन्ट पर एकस्क पर परने वाला है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं और आपके अपने account से अपने page पर क्या नहीं करना चाहिए जिसे आप जो है इस Salut लेशन से बचे रहे, account restriction वाई लेशन से बचे रहे, account restriction जब आपके account पर लग जाता है, तो यहाँ पर देख सकते हैं, your group activity is restrict for 6 hour, you can't start or join any call for 6 hour, your account is restrict for 6 hour, यानि कि यह जो है कुछ समय पहले यहाँ पर 7 hour दिखा रहा था, और जैसे जैसे इसका घंटा कम ज़रा है, कुछ देर क मैं A2Z explain करूंगा, तो इस वीडियो को बिना skip किये हुए आपको देखना है, अगर फ्रेंट्स आपको इनी stream ads related कोई भी question का solution चाहते हैं, जैसे कि auto approval group list चाहते हैं, अप editing software चाहते हैं, extension tool चाहते हैं फ्रेंट्स, तो फ्रेंट्स आपको इस channel को subscribe कर लेना है, subscribe करने के बाद आ आपको उस private group के माध्यम से आपको दे दिया जाएगा, आपको provide करवाय जाएगा, अगर आपको ID से related कोई भी question है, तो उसके लिए मैंने WhatsApp group का link अलग से डाल रखा है, अगर आप ID से related कोई solution चाहते हैं, तो आपको WhatsApp group को join करना है, और इस channel को subscribe कर लेना है, प्रेंट्स, तो चल पोस्ट नहीं कर पाएंगे, आप अपना खुद का फोटो भी पोस्ट नहीं कर पाएंगे, यहाँ पर जितने घंटे के लिए यहाँ पर restriction लगाया गया है, उतने घंटे तक आप अपने profile पर page पर group में कहीं भी comment भी नहीं कर सकते, अगर ऐसे टाप का जो आपके account पर restriction आता ह लेकिन इस restriction से आपको घपाने की जरूरत नहीं है, हाँ लेकिन आपके facebook page पे कुछ why lesson जरूर आ जाता है, तो चलिए जान लेते हैं कि ऐसा why lesson आने से आपके facebook page पे क्या effect परता है, तो सबसे पहले हम facebook को switch कर लेते हैं उस facebook page को, तो जैसा कि friends यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ अगर आप कुछ post करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर temporary blocked वाला message दिखाएगा आपको, जैसा कि मैंने यहाँ पर already यह जो है post करके check कर लिया, यहाँ पर देखेंगे, you recently posted something that violet facebook policy, so you are temporary blocked from this feature for more information, visit help center, याने कि आपने जो है community guideline का जो है against उसका जो post है चला गया, इ इसके आने से आपके facebook page पर क्या effect परता है, आपके group quality का क्या effect परता है, इसको भी हम देख लेते हैं, तो friends चली हम इसके group quality को देख लेते हैं, यहाँ पर professional dashboard बटन पर आपको click करते हैं, जब आप group quality देखना चाहते हैं, तो आपको जो है यहाँ पर professional dashboard देख जाएगा, simply आपक पर click कर देना है, click करने के बाद यहाँ पर आपको page quality वाला एक बटन देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पर आप page quality बटन पर जब click करेंगे, तो आपका page quality यहाँ से दिख जाएगा, तो friends जब आप वायलेट करते हैं, तो कुछ इस टैप से आपके facebook page पर some issue वाला यहाँ प यहाँ पर content जो है, इसने find कर लिया, मैंने यहाँ पर कुछ wave series को डाला था, और wave series को जो है, इसने इस category में रख लिया है, sexual activity में रखके, यह खुद से जो है, यहाँ पर अगर इसका symbol देखे, तो we are keeping it down, याने कि यहाँ पर hammer का scene है, यहाँ पर, इसने खुद से जो है, इस व video को block किये है, और आपके account पर कुछ restriction लगा रहे है, और आपके page पर भी एक while lesson आ गिया है, अगर यहाँ पर click करके, मैं आपको इसका दिखा हूँ, पूरा complete, यहाँ हम arrow button पर click करेंगे, तो arrow button पर click करने अग बाद, यहाँ पर जो है, इसका full detail आपको देखने को मिल जाएगा, and admin said a piece of content that goes against our community standard on adult, humidity and sexual activity, इस tab के category में वो जो है उस post को मान लिया, इसलिए जो है उस वेब स्रीज को remove कर दिया, और यहाँ पर हमारा जो है violation आ गिया, तो कुछ इस tab से आपको इसमें घबराना नहीं है, जब आपके account पर इस tab का restriction आ जाते हैं, तो आप कुछ भी नहीं कर सकत है, तो इसलिए आपको घबराना नहीं है, आपके account पर और आपके facebook page पर इस tab का restriction आने से कब तक उसका solution automatic निकल जाता है, automatic हट जाता है, उसको हम एक एक करके explain करेंगे friends, तो friends यहाँ पर देख सकते हैं, मैं इसका link आपको provide करवा दूँगा, यहाँ पर अच्छी तरह से पहल तो इसने खुद explain किया है, अगर आपके facebook page पर one stack आते हैं, तो warning and no further restriction, one stack अगर आपके facebook account पर किसी भी type का community guideline का against जाएगा post, तो आपके account पर कोई भी restriction नहीं लगा जाएगा, उसके बाद इस article में two stack, यानि कि one stack अगर आपके account पर परता है, तो कोई restriction नहीं, two stack अगर आपके account परता है, तो one day restriction from creating content such as posting, यानि कि content को आप create नहीं कर पाएंगे, post भी नहीं कर पाएंगे, comment भी नहीं कर पाएंगे, facebook live और page को create भी नहीं कर पाएंगे, इस टैप से restriction आपको जो है, एक दिन का लग जाता है, आपके account पे, तो इसमें घबराने वाली बात नहीं है, अगर three stack आता है, तो तीन दी तक आप जो है, यह सब नहीं कर पाएंगे, जैसे कि facebook page creation, live जाना, comment करना, पोस्ट करना, वीडियो अप्लोड करना, यह सब जो है, आप तीन दीन तक नहीं कर पाएंगे, चार stack आपके account पर जाता है, तो आप जो है, seven days तक यह सब नहीं कर पाएंगे, अ आपका जो है, automatic यह remove हो जाएगा, जैसा कि मैंने account में जाके आपको दिखा दिया था, एक बार मैं फिट से account में, तो फ्रेंट्स यब आपके account पे account restriction आ जाता है, तो आपको घबराने की कोई जरूद नहीं है, यहाँ पे देखेंगे, यह automatic जो है, यहाँ पे six hour अभी दिखा आप कर पाएंगे, तो फ्रेंट्स आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा, तो लाइक जरूर दबाना, तो फ्रेंट्स यह वीडियो आपको कैसा लगा, अगर इस वीडियो से related आपको कोई भी और पोस्चन रहा गया है, तो आप हमें comment करके पू कोई भी question है, तो उसके लिए मैंने WhatsApp ग्रूप का अलग से दे रखा है, उसमें आपको join कर लेना है, तो मिलते हैं एक powerful educational वीडियो के साथ, तब तक के लिए, bye